नमस्कार, संकल्प क्लासेस Barmer द्वारा आयोजित इस लाइव टेस्ट सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जैसा कि पाठ्यक्रम जारी हो चुका था, उसके अनुसार टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है। मेवाड़ के गोहिल राजवंश से संबंधित राजा गोहिल से लेकर रावल रतन सिंह तक। उम्मीद करता हूं कि यदि आप ये प्रश्न याद कर लेते हैं तो आपके लिए ये प्रश्न रामबाण साबित होंगे। लीजिए, समय का सदुपयोग करते हुए और टेस्ट सीरीज प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा। ओहो, देखिए, अब जमाना ऑनलाइन स्टडी का है, अब जमाना ऑनलाइन स्टडी का है। ऐसे कई अभ्यर्थी जो ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं, संकल्प के अभ्यर्थी और भी अभ्यर्थी बहुत सारे हैं राजस्थान के कोने-कोने से, वे अपने पिक भेज रहे हैं मेरे को और वो बता रहे हैं कि सर हम यहाँ पर ऐसी परिस्थिति के अंदर ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं। ये प्रकाश विश्नोई हैं, सेड़वा Barmer से इन्होंने अपना पिक भेजा है। देखिए किस तरह से ये स्टडी कर रहे हैं। ये अब ज़माना आ चुका है, ये ज़माना अब आ चुका है कि घर घर इस तरह से स्टडी की जाएगी। चलिए प्रश्नों की ओर चलते हैं और आगे भी ऐसी कुछ तस्वीरें आपको मैं दिखाऊंगा। पहले प्रश्नों की ओर चलते हैं। ये लीजिए पहला प्रश्न, मोहणोत नैणसी ने गुहिलों की कितनी शाखाओं का उल्लेख किया? ध्यान रहे, ऑप्शन आप खुद पढ़िएगा, मैं प्रश्न पढ़ लेता हूं और ऑप्शन आप पढ़ करके आप तुरंत उत्तर दीजिए। मोहणोत नैणसी ने गुहिलों की कितनी शाखाओं का उल्लेख किया? गुहिलों की कितनी शाखाओं का उल्लेख किया था? अच्छी तरह से उत्तर दीजिएगा। वेरी गुड। कितनी शाखाएं? चौबीस शाखाओं का उल्लेख किया था। अगला प्रश्न ये लीजिए, कर्नल जेम्स टोड ने गुहिलों की कितनी शाखा बताई थी? कर्नल जेम्स टोड ने गुहिलों की कितनी शाखाएं बताई थी? ध्यान रहे, गुर्जर प्रतिहारों की 26 शाखाएं रही थी, 26 थी, लेकिन गुहिलों की कितनी शाखा बताई थी? गुहिलों की इनके द्वारा भी चौबीस शाखाएं बताई गई। ध्यान रहे, चौबीस, ट्वेंटी फोर और चौबीस शाखाएं मोहणोत नैणसी द्वारा और कर्नल जेम्स टोड द्वारा। राजस्थान के इतिहास के पितामह कर्नल जेम्स टोड। अगला प्रश्न ये लीजिए, मेवाड़ के गुहिलों को ईरान के बादशाह नौशेखा आदिल की संतान किसने बताया? ये किसने कहा था कि ईरान के बादशाह नौशेखा आदिल की संतान थे मेवाड़ के गुहिल? ईरान के बादशाह नौशेखा आदिल की संतान थे। ध्यान रहे, अच्छी तरह से ऑप्शन पढ़िएगा। अबुल फजल, अमीर खुसरो, मोहणोत नैणसी, जयशंकर प्रसाद।
सही उत्तर है अबुल फजल। अबुल फजल ने कहा था कि ईरान के बादशाह नौशिखा आदिल की संतान है। अगला प्रश्न ये लीजिए, डी आर भंडारकर मेवाड़ गोहिल राजवंश को किस वंश से संबंधित मानते हैं? डी आर भंडारकर किस से संबंधित मानते हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। अच्छी तरह से समझ करके उत्तर दीजिए, एक भी सवाल आपका गलत नहीं होना चाहिए। डी आर भंडारकर मेवाड़ गोहिल राजवंश को किस वंश से संबंधित मानते हैं? ब्राह्मण से संबंधित बताया था और ब्राह्मण में बताया था नागर, नागर ब्राह्मण। अगला प्रश्न ये लीजिए, गोहिल वंशी राजा माने जाते हैं सूर्यवंशी, चंद्रवंशी, सूर्य एवं चंद्रवंशी कोई नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, अच्छी तरह से समझ कर उत्तर दीजिए। गोहिल वंशी राजा माने जाते हैं। गोहिल वंशी राजा राम के वंशज हैं, राम के वंशज हैं, राम के वंशज है तो रघुवंशी हैं, और रघुवंशी है तो इनको माना जाएगा क्या बताओ? सूर्यवंशी। तो ये सूर्यवंशी है। ये लीजिए अगला प्रश्न, मेवाड़ के गोहिल प्रारंभ में किसके सामंत थे? प्रारंभ में किसके सामंत थे? अच्छी तरह से समझिएगा प्रश्न, प्रारंभ में किसके सामंत थे? कई बार उल्लेख मिलता है कि मेवाड़ के राजा खुमाण सामंत थे परमारों के, गुर्जर प्रतिहारों के, चौहानों के, सोलंकी के। अच्छी तरह से उत्तर दे रहे हो आप, गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे। सामंत शब्द से तात्पर्य क्या होता है? सामंत का मतलब उनके, उनके जागीरदार थे, जागीरदार थे। ये सामंत एक प्रथा थी, सामंत प्रथा चलती थी जिसमें जागीरें दी जाती थी। जैसे मारवाड़ के अंदर, मारवाड़ के अंदर सामंत प्रथा की शुरुआत राव चूड़ा द्वारा करवाई गई और राव जोधा द्वारा सामंत प्रथा का सर्वाधिक विकास किया गया, सबसे ज़्यादा विकास किया गया। ये लीजिए, गोहिल राजवंश के संस्थापक माने कौन थे? संस्थापक कौन थे? संस्थापक गुहादित्य, शीलादित्य, नागादित्य या बप्पा रावल। गोहिल राजवंश के संस्थापक कौन थे?
गुहिल, ध्यान रहे इसमें गुहिल राजवंश के संस्थापक गुहिल, और गुहिल का ही दूसरा नाम था, गुहिल का ही दूसरा नाम था गुहादित्य। अगला प्रश्न ये लीजिए, किस गुहिल राजा ने परम भट्टारक राजाधिराज परमेश्वर की उपाधि धारण की? किस गुहिल राजा ने परम भट्टारक राजाधिराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी? ऐसी उपाधियां गुर्जर प्रतिहार राजाओं ने धारण की थी, जैसे नाग, नागभट्ट सेकंड, नागभट्ट सेकंड द्वारा धारण की गई, महेंद्र, महेंद्र पाल द्वारा ये उपाधि धारण की गई, महेंद्र पाल फर्स्ट के द्वारा ये उपाधि धारण की गई। यहाँ किसने ये उपाधि धारण की थी? सही उत्तर दे रहे हो आप, तेज सिंह द्वारा। अगला प्रश्न ये लीजिए, दिल्ली के सुल्तान गयासुद्दीन बलबन द्वारा मेवाड़ पर आक्रमण किसके समय किया था? गयासुद्दीन बलबन। मेवाड़ पर इल्तुतमिश ने भी आक्रमण किया था, मेवाड़ पर नासिरुद्दीन महमूद ने भी आक्रमण किया था, मेवाड़ पर गयासुद्दीन बलबन ने भी आक्रमण किया था, और मेवाड़ पर दिल्ली सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा भी आक्रमण किया गया था। ये दिल्ली के सुल्तान, और ये दिल्ली के सुल्तान लंबे समय तक रहे। इनका शासन 1206 से लेकर के 1526 तक रहा। 1526 के पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ, उस युद्ध में दिल्ली के अंतिम सुल्तान इब्राहिम लोदी युद्ध भूमि के अंदर मुगल वंश के संस्थापक बाबर से लड़ते हुए मारे गए, और उसी बाबर से 1527 ईस्वी को खानवा के युद्ध में राणा सांगा पराजित हो गए। राणा सांगा पराजित हो गए। इस युद्ध को राजस्थान के इतिहास का निर्णायक युद्ध कहते हैं। यहाँ सही उत्तर है आपका, यहाँ पर सही उत्तर है गयासुद्दीन बलबन द्वारा मेवाड़ पर आक्रमण किसके समय? तेज सिंह के समय। चित्तौड़ में श्याम पार्श्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? रानी पद्मिनी ने, जैसल देवी ने, जैतल देवी ने या मोहिनी देवी ने? अच्छी तरह से समझ करके इसका उत्तर दीजिए। कौन सी रानी द्वारा निर्माण करवाया गया? चित्तौड़ के अंदर श्याम पार्श्वनाथ मंदिर का निर्माण रानी जैतल देवी द्वारा करवाया गया, जैतल देवी द्वारा करवाया गया।
अगला प्रश्न ये लीजिए, श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ग्रंथ किसके समय चित्रित किया गया? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ग्रंथ, ध्यान रहे, ये मेवाड़ का प्रथम चित्रित ग्रंथ है, ये मेवाड़ का प्रथम है, ये मेवाड़ का प्रथम चित्रित ग्रंथ है, जिसके चित्रकार कमल, जिसके चित्रकार कमल चंद्र थे, कमल चंद्र, कमल चंद्र। और मेवाड़ में चित्रकला की शुरुआत कब हुई थी? मैं कई बार कहता हूँ, मेवाड़ में चित्रकला की शुरुआत तब हुई थी, जिसके समय हुई थी, तब रंग बड़े तेज थे, रंग तेज थे, याद रखना, रंग तेज थे, तो तेज सिंह। अगला प्रश्न, गुजरात का उद्धारक किसे कहा जाता है? गुजरात का उन्होंने उद्धारक किया था, उनको शत्रु का संहारक कहते हैं, शत्रु का संहारक, गुजरात का उद्धारक कहते हैं। उनके द्वारा गुजरात का उद्धार किया गया। तेज सिंह, जैत्र सिंह, समर सिंह, रतन सिंह। उद्धार हमेशा वही करेगा जो युद्ध करेगा, और जो युद्ध करेगा उसका नाम होगा समर। समर का मतलब ही होता है युद्ध, समर का मतलब होता है युद्ध, और ये थे समर सिंह। अगला प्रश्न, नेपाल में गोहिल शाखा किसके द्वारा स्थापित की गई? नेपाल के अंदर गोहिल शाखा किसके द्वारा स्थापित की गई? तेज सिंह, जैत्र सिंह, समर सिंह, कुंभकर्ण। ध्यान से समझ करके उत्तर दीजिए। मेवाड़ के अंदर गोहिल शाखा स्थापित हुई और नेपाल के अंदर गोहिल शाखा स्थापित हुई, किसके द्वारा शाखाएं स्थापित की गई थी? किसके द्वारा शाखाएं स्थापित की गई? मेवाड़ में गोहिल राजवंश के संस्थापक गोहिल थे, लेकिन मेवाड़ में गोहिल शाखा के जो स्थापना की थी वो गोहिल के द्वारा नहीं की थी। आगे प्रश्न आएगा, सही उत्तर दे रहे हो आप सभी, कुंभकर्ण। कुंभकर्ण, कुंभकर्ण कौन थे? रावल रतन सिंह के भाई थे जो नेपाल चले गए और उनके द्वारा वहां पर एक शाखा स्थापित की गई। अगला प्रश्न ये लीजिए, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण का कौन सा कारण नहीं था? कौन सा कारण नहीं था? ध्यान रहे, पद्मिनी को प्राप्त करना था, साम्राज्य का विस्तार था, अलाउद्दीन की महत्वाकांक्षा था। तीनों ऑप्शन है, तीनों ही ऑप्शन राइट हैं, तीनों ही ऑप्शन राइट हैं। समझना इस बात को। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण का कौन सा कारण नहीं था? यहाँ तीनों कारण थे, पद्मिनी को प्राप्त करना, साम्राज्य का विस्तार करना और अलाउद्दीन की अति महत्वाकांक्षा भी थी, अति महत्वाकांक्षा भी थी। अगला प्रश्न ये लीजिए, चित्तौड़ का प्रथम साका कब हुआ था?
चित्तौड़ का प्रथम साका कब हुआ था? अच्छी तरह से तिथि को पढ़ लीजिए। लंबे समय तक अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़ पर आक्रमण रहा और उसके बाद में चित्तौड़ का प्रथम साका हो गया। 26 अगस्त 1303 चित्तौड़ का प्रथम साका हुआ। 11 जुलाई 11 जुलाई 1301 रणथंभौर दुर्ग में राजस्थान के इतिहास का प्रथम साका हुआ, राजस्थान के इतिहास का। अगला प्रश्न ये लीजिए, पद्मावत पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई? अमीर खुसरो, मलिक मोहम्मद जायसी, अबुल फजल, इनमें से कोई नहीं। पद्मावत पुस्तक 1540 में लिखी गई, अवधी भाषा में लिखी गई, शेरशाह सूरी के समय लिखी गई। ध्यान रहे, तीन प्रश्न और एक्स्ट्रा बताए मैंने। 1540 में अवधि में शेरशाह सूरी के समय लिखी गई और इसके इस पुस्तक की रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा, मलिक मोहम्मद जायसी। नेक्स्ट, किस इतिहासकार के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने पद्मिनी को प्राप्त करने हेतु मेवाड़ पर आक्रमण किया था? किस इतिहासकार ने ऐसा कहा था कि अलाउद्दीन खिलजी ने पद्मिनी को प्राप्त करने हेतु मेवाड़ पर आक्रमण किया था? ऐसा कौन सा इतिहासकार था? दशरथ शर्मा, गोपीनाथ शर्मा, मोहनलाल शर्मा, अमरलाल शर्मा। ध्यान से ध्यान से उत्तर दीजिए, क्योंकि यह उत्तर आप गलत कर सकते हो। ऐसा प्रश्न आपके द्वारा गलत किया जा सकता है, इसीलिए अच्छी तरह से समझ करके उत्तर दीजिएगा। किस इतिहासकार के अनुसार अलाउद्दीन ने पद्मिनी को प्राप्त करने हेतु मेवाड़ पर आक्रमण किया था? दशरथ शर्मा। मिले जुले उत्तर आ रहे हैं, इसलिए ऐसे प्रश्नों पर विशेष रूप से ध्यान दीजिए। इसलिए मैं रुकता हूं, थोड़ा समय देता हूं। अगला प्रश्न ये लीजिए, रतन सिंह के सेनापति कौन थे? गोरा बादल, जयमल पत्ता, जेता कुंपा, बालक मदन। बालक मदन जेतर सिंह के थे, जेतर सिंह के सेनापति थे। जेता और कुंपा मालदेव के सेनापति थे। जयमल और फत्ता सिसोदिया राणा उदय सिंह के सेनापति थे।
सही उत्तर क्या होगा? एक नंबर गोरा बादल। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का नाम क्या रखा था? चित्तौड़ का नाम क्या रखा था? चित्तौड़ का नाम 1303 में चित्तौड़ का नाम खैराबाद रखा था सिवाना का, जलालाबाद रखा था जालोर का, चित्तौड़ का नाम रखा था खिजराबाद। इसका एक बेटा था जिसका नाम था खिजर खां, खिजर खां के नाम पर खिजराबाद रखा था। पद्मिनी के तोते का नाम क्या था? पीरामन, हीरामन, टूहिया, दो और तीन दोनों नाम थे। कंफ्यूजन है, थोड़ा ध्यान से उत्तर दीजिएगा। पद्मिनी, पद्मिनी सिंहल देश की राजकुमारी, सिंहल, सिंहल देश श्रीलंका की राजा गंधर्व सेन, गंधर्व सेन माता चंपावती की पुत्री थी। पद्मिनी का विवाह रावल रतन सिंह से किया गया। रावल रतन सिंह को पद्मिनी के बारे में जानकारी एक तोते से मिली थी जिसका नाम था हीरामन, उसको टुहिया भी कहते हैं, टुहिया। इसका सही उत्तर होगा चार नंबर। रावल रतन सिंह का तांत्रिक पंडित कौन था? तांत्रिक पंडित, रावल रतन सिंह का एक तांत्रिक पंडित था जिसने पद्मिनी की जानकारी अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी को दे दी। ऐसी स्थिति के अंदर उस तांत्रिक पंडित को रतन सिंह द्वारा घर से निकाल दिया गया। उस तांत्रिक पंडित का नाम क्या था? राघव मोहन, राघव चेतन, राघव लाल, राघव शर्मा। गुड, राघव चेतन। अगला प्रश्न, मलिक मोहम्मद जायसी ने अपने ग्रंथ पद्मावत में पद्मिनी को किसकी उपमा दी थी? ये ध्यान रखना, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। पद्मिनी को किसकी उपमा दी थी? उन्होंने व्यंग्यात्मक रूप से इस ग्रंथ में लिखा था। उन्होंने कहा था चित्तौड़ शरीर है, चित्तौड़ को शरीर कहा, हृदय रतन सिंह को कहा, रतन सिंह को हृदय बताया, माया अलाउद्दीन खिलजी को कहा एक के। तो बुद्धि किसे कहा था? पद्मिनी को कहा था। पद्मिनी, पद्मिनी की उपमा किससे की गई थी? बुद्धि से। अगला प्रश्न, किस इतिहासकार ने पद्मिनी की घटना को ऐतिहासिक बताया? उन्होंने पद्मिनी की घटना को ऐतिहासिक बताया। उन्होंने कहा ये घटना सही है, यह घटना सही है, उस घटना को उन्होंने ऐतिहासिक बताया था।
कुछ इतिहासकार ऐसे थे जिन्होंने इस घटना को काल्पनिक बताया था, जैसे डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा। ओझा साहब ने इस पद्मिनी की घटना को काल्पनिक बताया था। ध्यान से समझ लेना, मैं जो बोल रहा हूँ ये सुनते रहना और अच्छी तरह से लिखते रहना। किस इतिहासकार ने, पटवारी में प्रश्न पूछा जा चुका है, टेस्ट का लेवल बहुत अच्छा है, आपके काम का है। किस इतिहासकार ने पद्मिनी की घटना को ऐतिहासिक बताया था? डॉक्टर दशरथ शर्मा ने। चित्तौड़ को सर्वप्रथम राजधानी किसने बनाई थी? चित्तौड़, चित्तौड़ को सर्वप्रथम राजधानी गोहिल, बप्पा रावल, तेज सिंह, रतन सिंह। चित्तौड़ को सर्वप्रथम राजधानी किसने बनाई थी? इस ऑप्शन के आधार पर उत्तर देना है। क्यों? क्योंकि जब कभी ऑप्शन नहीं हो तो हमें उसको देख के उत्तर देना है। यहाँ ध्यान रहे, गोहिल के समय चित्तौड़ राजधानी नहीं थी, रावल बप्पा रावल के समय राजधानी नहीं थी, तो किसके समय? तेज सिंह के समय राजधानी। अब ये ये प्रश्न ये कह रहा सर्वप्रथम किसने बनाई थी, या ऑप्शन में नहीं है। अगर ऐसा प्रश्न आया राजस्थान का खजुराहो किसे कहते हैं, किराड़ू है, किराड़ू ऑप्शन में नहीं है तो जगत का अंबिका माता मंदिर होगा। इसी तरह मैं बता देता हूँ, सबसे पहले राजधानी बनाई थी जैत्र सिंह ने। सबसे पहले राजधानी बनाई थी जैत्र सिंह ने। ये जरूर आप याद रखना, जैत्र राजधानी, जैत्र ने राजधानी बनाई थी चित्रकूट को, चित्र, चित्रकूट चित्तौड़ को कहते हैं। तो जैत्र, चित्र और आक्रमण हुआ था इल्तुतमिश का, तो इत्र याद रखना, जैत्र, चित्र, इत्र याद रखिएगा, जैत्र सिंह। अगला प्रश्न ये लीजिए, किस गोहिल राजा ने चित्तौड़ पर सर्वप्रथम अधिकार किया था? गोहिल राजा ने। किस गोहिल राजा ने चित्तौड़ पर सबसे पहले आक्रमण किया था? सात सौ चौंतीस ईस्वी के अंदर चित्तौड़ दुर्ग जीता था। वो गोहिल राजा कौन था? गोहिल, बप्पा रावल, तेज सिंह, रतन सिंह। लेकिन ध्यान रहे, उस गोहिल राजा ने चित्तौड़ को जीता था, जीतने के बावजूद भी उसे राजधानी नहीं बनाई थी। वो था बप्पा रावल। जय सिंह सूरी द्वारा किस ग्रंथ की रचना की गई? हमीर रासो, हमीर मान मर्दन, हमीर हठ, हमीर मान। देखिए, हमीर रासो जोधराज ने लिखा था, हमीर रासो शारंगधर ने लिखा था, हमीर हठ चंद्रशेखर के द्वारा लिखा गया। सही उत्तर होगा हमीर मान मर्दन, हमीर मान मर्दन। अगला प्रश्न ये लीजिए, किस इतिहासकार ने कहा कि दिल्ली के गुलाम सुल्तानों के समय मेवाड़ के राजाओं में सबसे प्रतापी और बलवान राजा जैत्र सिंह था? दिल्ली के गुलाम सुल्तान राजा सुल्तानों के समय मेवाड़ के राजाओं में सबसे प्रतापी और बलवान जैत्र सिंह था। ये किसने कहा था? जैत्र सिंह को बलवान शासक की संज्ञा किसने दी थी? बलिष्ठ, बलिष्ठ किसने कहा था?
डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने कहा था। इसलिए आप अच्छी तरह से पढ़िएगा और भाग एक मेवाड़ का वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसको आप लोग अच्छी तरह से एक बार वापस सुनिएगा। मेवाड़ में रावल शाखा का जन्मदाता किसे माना गया? रावल शाखा का जन्मदाता किसे माना गया? मेवाड़ में रावल शाखा किसके द्वारा शाखाएं बनी? फिर रावल और सिसोदिया शाखाएं बनी, उस शाखा के संस्थापक कौन थे? क्षेम सिंह, बिल्कुल सही बताया। राहब के जो उत्तराधिकारी हैं ये सिसोदिया कहलाए, सिसोदिया। राहब के उत्तराधिकारी सिसोदिया कहलाए। अगला प्रश्न ये लीजिए, रावल शाखा के अंतिम राजा कौन थे? अंतिम रावल शाखा समाप्त हो गई, फिर सिसोदिया शाखा शुरू हो जाएगी और 1303 ईस्वी अलाउद्दीन खिलजी द्वारा किए गए आक्रमण के समय रावल वंश के अंतिम राजा लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हो गए और उनका नाम था रतन सिंह। मेवाड़ का चार्ल्स मार्टेल किसको कहा गया? किसने कहा था? ये भी साथ साथ में याद रखना। सी वी वैद्य, सी वी वैद्य द्वारा चार्ल्स मार्टल की उपाधि दी गई। सी वी वैद्य द्वारा चार्ल्स मार्टल की उपाधि किसको प्रदान की गई? बप्पा रावल को प्रदान की गई। अगला प्रश्न, मेवाड़ में सर्वप्रथम नौकरशाही का गठन किसके द्वारा किया गया? ध्यान रहे, नौकर, नौकर बिना बिना लट के नहीं मानते हैं। ऐसी स्थिति के अंदर नौकरशाही, नौकरशाही, नौकरशाही का गठन किसके द्वारा किया गया? रतन सिंह, तेज सिंह, बप्पा रावल, अल लट, याद रखना अल लट। गोहिल राजवंश की स्थापना कब हुई? गोहिल राजवंश कब स्थापित हुआ था? चौसठ, छियासठ, सड़सठ और अड़सठ। गोहिल राजवंश के संस्थापक गोहिल, गोहिल राजवंश के संस्थापक गोहिल या फिर गुहादित्य थे और इसकी स्थापना हुई थी पाँच सौ छियासठ ईस्वी को। विश्व का सबसे पुराना राजवंश माना जाता है, सबसे पुराना राजवंश माना जाता है। जो दृढ़ राखे धर्म को ती राखे करतार, इस राजवंश का प्रमुख वाक्य इनको सूर्यवंशी और हिंदुआ सूरज कहते हैं, हिंदुआ सूरज।
पाकिस्तान का कौन सा शहर बप्पा रावल के नाम पर बसाया गया? बप्पा रावल के नाम पर, बप्पा रावल के नाम पर बसाया गया। पाकिस्तान के किस क्रिकेट खिलाड़ी को, किस क्रिकेट खिलाड़ी को रावलपिंडी एक्सप्रेस कहा गया? पाकिस्तान के किस क्रिकेट खिलाड़ी को रावलपिंडी एक्सप्रेस कहा गया? शोएब अख्तर। सही उत्तर है रावलपिंडी। बप्पा रावल द्वारा किसके सिक्के चलाए गए थे? सोना, तांबा, लोहा, पीतल। ध्यान रहे, आपको उत्तर देना है। बप्पा रावल द्वारा किसके सिक्के चलाए गए थे? और वो मात्रक था 115 ग्राम। बप्पा रावल द्वारा सोने के सिक्के चलाए गए थे। चकवे किसकी उपाधि थी? चारों दिशाओं में नजर रखने वाला चकवा, चकवे किसकी उपाधि थी? चारों दिशाओं में नजर रखने वाला चकवे किसकी उपाधि थी? बहुत तेज गति से उत्तर आ रहे हैं आपके और बहुत बड़ी संख्या के अंदर टेस्ट में भाग ले रहे हैं। पिछला जो टेस्ट हुआ था उस टेस्ट के अंदर मैंने देखा था अंतिम समय तक लगभग संख्या 700 प्लस हो गई थी। इतनी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इस टेस्ट के अंदर भाग ले रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि ये कारवां एक समय लाखों में पहुंच जाएगा। बप्पा रावल। आहड़ में वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? देखिए, आहड़ को राजधानी किसने बनाई? आहड़ को राजधानी किसने बनाई? अ ने। अ ने राजधानी किसको बनाई? आहड़ को। अ ने बनाई आ को। अ कौन? अलट। आ कौन? आहड़। अ से अलट, आ से आहड़। और आहड़ में वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? जिसकी राजधानी थी उसी ने करवाया था। और राजधानी किसकी थी? राजधानी थी अलट की। मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण काल किसके काल को माना जाता है? मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण काल, पहले तो मैं आपको बता दूं ये कहा किसने था? डॉक्टर दशरथ, डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कहा था कि इनका शासनकाल मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण काल है। और ये काल था जैत्र सिंह का। 1213 से बारह सौ तिरपन ईस्वी तक जैत्र सिंह शासन शासक रहे थे। उनका काल मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण काल माना जाता है। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का दुर्ग किसे सौंपा था? मालदेव राठौड़, मालदेव सोनगरा, मालदेव चौहान, मालदेव भाटी। उनको मूछाड़ा भी कहते थे, मूछाड़ा।
मूछाला भी कहा जाता था उनको। मालदेव राठौड़, मालदेव राठौड़ का समय तो बहुत लेट है। मालदेव चौहान और मालदेव भाटी नामक कोई शासक राजस्थान के इतिहास में नहीं पढ़े। सही उत्तर होगा मालदेव सोनगरा। खिजर खां ने चित्तौड़ में एक मकबरे का निर्माण करवाया था। इस मकबरे उसने ईश्वर की इच्छा और आ, संसार का रक्षक किसको बताया था? ईश्वर की छाया भी कहा था, छाया। और संसार का रक्षक किसको बताया? अकबर, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह खिलजी, कोई नहीं। फिरोज शाह खिलजी उस समय शासक नहीं थे, अकबर नहीं थे। फिर आप समझ गए होंगे किसको बताया गया। खिजर खां किसका बेटा था? खिजर खां के नाम पर खिजराबाद नाम रखा गया था। तो पिताजी ने बेटे के नाम पर रखा तो बेटा पिताजी के नाम पर रखेगा, और अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न, चित्तौड़ युद्ध का वर्णन अमीर खुसरो के किस ग्रंथ से मिलता? अमीर खुसरो द्वारा अपने एक ग्रंथ के अंदर चित्तौड़ युद्ध का वर्णन किया था। कौन से चित्तौड़ युद्ध का वर्णन किया था? 1303, क्योंकि इसी के ही समकालीन थे और उसमें उन्होंने अपने युद्ध का वर्णन किया था। खजाइन उल फुतू, तारीख फरिश्ता, पद्मावत, चंद्रशेखर। बहुत बहुत आसान तरीके से आप उत्तर दे रहे हो। खजाइन उल फुतू, खजाइन उल फुतू। अगला प्रश्न, बप्पा रावल के गुरु का नाम क्या था? बप्पा रावल, बप्पा रावल को रावल की जो उपाधि है ये गुरु द्वारा प्रदान की गई थी, गुरु के द्वारा प्रदान की थी। पाशुपत संप्रदाय से संबंधित थे गुरु, पाशुपत संप्रदाय के से संबंधित थे और उस गुरु का नाम था हरित ऋषि। ये लीजिए, मेवाड़ का कुल देवता किसे कहते हैं? खनिज विभाग के अंदर ये प्रश्न पूछा गया, मेवाड़ का कुल देवता किसे कहा जाता है? एकलिंग जी, चार भुजानाथ, आदिनाथ, पार्श्वनाथ। देखिए आदिनाथ, पार्श्वनाथ ये जैन समुदाय से संबंधित है। चार भुजानाथ एकलिंग जी से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। तो मेवाड़ का कुल देवता एकलिंग जी। मेवाड़ कुल देवी, ध्यान से समझना, गोहिल राजवंशों राजाओं की कुल देवी, सिसोदिया राजवंश भी कुल देवी के रूप में पूजते हैं। बाण माता, बाण माता। मेवाड़ के आराध्य देवता, आराध्य देवता, आराध्य देवता, बिल्कुल उस समय में चार भुजानाथ का बताने वाला था, मुझे पता था आगे एक प्रश्न दिया हुआ है। आराध्य देवता चार भुजानाथ, चार भुजानाथ का मंदिर बना हुआ है गडबोर, गडबोर राजसमंद के अंदर। इनको आराध्य देवता के रूप में पूजा जाता है।
मेवाड़ की आराध्य देवी, आराध्य देवी से प्रश्न आता है तो चार भुजा माता, चार भुजा माता से संबंधित उत्तर दीजिएगा। मेवाड़ की आराध्य देवी, देखिए बाण माता कुल देवी है, बाण माता कुल देवी, कुल देवी। और घेवर माता का मंदिर राजसमंद, राजसमंद झील के किनारे बना हुआ है। आई माता का मंदिर बिलाड़ा में, सीरवी समुदाय की कुल देवी। अगला प्रश्न ये लीजिए, एकलिंग जी का मंदिर कहाँ पर बना हुआ है? नागदा में, आहाड़ में, कैलाशपुरी में या चित्तौड़ में? एकलिंग जी मेवाड़ के कुल देवता, कुल देवता का मंदिर कहाँ पर बना हुआ है? सभी के उत्तर लगभग सही आ रहे हैं। इसी तरह से आप लोग मेहनत करते रहें और उम्मीद करता हूं कि इस तरह से अगर आप मेहनत करोगे टेस्ट सीरीज व्यवस्थित रूप से चलती रहेगी। पहला पार्ट हो चुका है, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा पार्ट, अभी मेवाड़ में इसी तरह से आगे चलेंगे और आगे प्रश्न बनाते रहेंगे और मेवाड़ राजवंश एक बार पूरा करवा देंगे आपको। उसके बाद अगले अगले राजवंश फिर और भी अच्छे तरीके से टेस्ट सीरीज कंप्लीट करेंगे। कैलाशपुरी उदयपुर में एकलिंग जी मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? कैलाशपुरी उदयपुर के अंदर एकलिंग जी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ध्यान से उत्तर दीजिएगा। आज के प्रश्न आपके एक भी सवाल गलत नहीं होना चाहिए अगर आपने सही तरह से मेहनत की। देखिए समय का सदुपयोग करिए, लॉकडाउन का समय है, इस समय अगर आपने सदुपयोग नहीं किया तो आप तीन चार महीने पीछे चले जाओगे। स्वाध्याय बहुत जरूरी है, स्वाध्याय सबसे ज़्यादा करो। बप्पा रावल बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हो। बप्पा रावल के सिक्कों पर किसका अंकन नहीं किया गया? कामधेनु, शिवलिंग, बछड़ा, नंदी, दंडवत करता हुआ पुरुष, त्रिशूल, चमर या सभी का अंकन किया गया है? ध्यान से पढ़ लीजिए। सही उत्तर है इसका, सभी का अंकन किया गया। सोने के सिक्के चलाए थे बप्पा रावल ने, उस पर यह अंकन मिलता है। मेवाड़ का राजा किसे माना जाता है? ध्यान रहे, मेवाड़ का राजा किसे माना जाता है? मेवाड़ी राजा दीवान है, मेवाड़ी राजाओं को दीवान कहा जाता है। मेवाड़ के राजा, मेवाड़ के राजा कौन माने जाते हैं? मेवाड़ के राजा एकलिंग जी।
मध्य एशिया के स्थान से बप्पा रावल के प्रमाण मिलते हैं। ऐसा बताया जाता है कि बप्पा रावल की वहाँ पर समाधि भी बनी हुई। हालांकि बप्पा रावल की समाधि नागदा में, लेकिन कुछ इतिहासकार ऐसा भी बताते हैं। मध्य एशिया के किस स्थान से बप्पा रावल के प्रमाण मिलते हैं, ध्यान से समझिएगा। ऑप्शन खुरासान से, खुरासान। अगला प्रश्न ये लीजिए, बप्पा रावल की राजधानी थी। बप्पा रावल की जो राजधानी थी वही मेवाड़ की प्रथम राजधानी थी। मेवाड़ की प्रथम राजधानी, प्रश्न आ जाए, मेवाड़ की प्रथम राजधानी कौन सी थी? वही थी जो बप्पा रावल की राजधानी थी, नागदा, उदयपुर। अगला प्रश्न, बप्पा रावल की समाधि कहाँ पर बनी हुई? बप्पा रावल की समाधि, बप्पा रावल की समाधि सभी उत्तर दे सकते हैं क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले ये डिस्कस हो चुका है। बप्पा रावल की समाधि कहाँ पर बनी हुई है? नागदा में। राजा अलट ने किस हुन राजकुमारी के साथ विवाह किया था? ये देखिए, ये एक अभ्यर्थी ने भेजा है अपना चित्र, किस तरह से ईयरफोन लगाए हुए ग्रामीण पृष्ठभूमि के अंदर ये बच्चे अब मोबाइल का सदुपयोग कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं साथ साथ में और वीडियो भी देख रहे हैं। इस तरह से अब आपको मेहनत करनी होगी, यही तरीका, उसके अलावा अब कोई तरीका नहीं है। अलट ने किस हुन राजकुमारी के साथ विवाह किया था? हरिया देवी के साथ किया था। गुहिल के माता पिता का नाम क्या था? गुहिल के माता पिता का नाम क्या था? मैं कई बार कहता हूँ, गुहिल एसपी साहब का बेटा था, एसपी का बेटा था। एस का मतलब शिलादित्य, पी का मतलब पुष्पावती। तो यहाँ ऑप्शन आप देख रहे होंगे, माता पहले हैं तो पुष्पावती, पिता बाद में है शिलादित्य। सही उत्तर होगा पुष्पावती शिलादित्य। अगला प्रश्न, शिवी जनपद की राजधानी मध्यमिका का वर्तमान में नाम है, उसको वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? शिवी जनपद, ये एक जनपद था चित्तौड़, शिवी जनपद चित्तौड़। यहाँ पर गुप्तकालीन, ध्यान से समझना, गुप्तकालीन सिक्के मिले शिवी जनपद से, गुप्तकालीन। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट। नगर, नगर टोंक में है, नगरी चित्तौड़ में, नगरी इसका सही है नगरी। अगला प्रश्न ये लीजिए, गुहिल राजाओं का राज तिलक किसके द्वारा किया जाता था? गुहिल राजाओं का राज तिलक ऊंदरी ओगना गांव के ओगना, उंदरी ओगना गांव के किसके द्वारा किया जाता था? भीलों द्वारा, मीणों द्वारा, पुरोहितों द्वारा, इनमें से कोई नहीं। गोहिल राजाओं का राज तिलक भीलों द्वारा किया जाता था। उंदरी और ओगना गांव के भील इनका राज तिलक करते थे। बप्पा रावल को किस अभिलेख में मुकुटमणि की उपाधि प्रदान की गई? मुकुटमणि कौन सा अभिलेख है जिसमें बप्पा रावल को मुकुटमणि की उपाधि प्रदान की गई? आटपुर अभिलेख। आटपुर अभिलेख के अंदर मुकुटमणि की उपाधि प्रदान की गई। रणकपुर प्रशस्ति के अंदर बप्पा रावल तथा काल भोज को काल भोज को अलग अलग व्यक्ति बताया गया, अलग अलग व्यक्ति बताया गया। गोहिल राजवंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? गोहिल राजवंश का संस्थापक तो गोहिल था। गोहिल राजवंश के संस्थापक गोहिल थे। गोहिल राजवंश के संस्थापक गोहिल गुहादित्य थे। वास्तविक संस्थापक कौन थे? वास्तविक संस्थापक थे बप्पा रावल। बप्पा रावल। किस राजा के बारे में कहा जाता है कि 35 हाथ की धोती, 16 हाथ का दुपट्टा पहनता था, 32 मण की तलवार रखता था, सुबह सुबह नाश्ते में चार बकरे लेता था? ओ हो हो, किस राजा के बारे में ऐसा कहा जाता है? इतना अष्टपुष्ट राजा, और वो तो वही हो सकता है जिसकी सीमाएं, साम्राज्य की सीमाएं ईरान और इराक तक हो, जिसके नाम पर पाकिस्तान के अंदर भी शहर बसे हुए हो, जिसके प्रमाण मध्य एशिया में भी मिले हो, वही हो सकता है। और उसका नाम था बप्पा रावल। बप्पा रावल। बप्पा रावल ने किसको हराकर चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की थी? किसको हराया था? सात सौ चौंतीस ईस्वी के अंदर चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की, चित्तौड़ दुर्ग अपने अधिकार में ले लिया था। चित्रांगद मौर्य, चित्रांगद मौर्य ने चित्तौड़ दुर्ग बनाया था। चंद्रगुप्त मौर्य या मान मौर्य, बिल्कुल सही, मान मौर्य को हराया था। और मान मौर्य का एक शिलालेख जिसका नाम था मान मोरी का शिलालेख। मान मोरी का शिलालेख जब कर्नल जेम्स टोड इसको लंदन ले जा रहे थे तो उन्होंने बीच समुद्र में फेंकवा दिया था, मान मोरी का शिलालेख। अगला प्रश्न ये लीजिए, कुंभलगढ़ प्रशस्ति में बप्पा रावल को किस वंश से संबंधित बताया गया? कुंभलगढ़ के अंदर नागर, और नागर संबंधित थे किससे? राजपूत, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, ब्राह्मण।
अगला प्रश्न ये लीजिए, उमापति वरलब्ध प्रौढ़ प्रताप की उपाधि किसने धारण की थी? उमापति वरलब्ध प्रौढ़ प्रताप उसी ने धारण की थी जिस गोहिल राजा ने परम भटारक महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। बताइए, परम भटारक परमेश्वर महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि किसने धारण की थी? किसके समय रंग तेज थी? किसके समय श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी की रचना हुई थी कमल चंद्र के द्वारा? और किसके समय गयासुद्दीन बलबन का आक्रमण हुआ था और उस राजा का नाम था तेज सिंह। कुंभलगढ़ प्रशस्ति में शत्रुओं की शक्ति का अपहरण करता किस राजा को कहा गया? गुजरात का उदारक। गुजरात का उदारक। अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया हो गया कि इसका सही उत्तर हमें क्या देना चाहिए, और दे भी रहे हैं अभ्यर्थी, सही उत्तर दे रहे हैं समर सिंह। यह लीजिए, रत्न प्रभसुरी, भाव शंकर, पार्श्वचंद्र, वेद शर्मा, शुभचंद्र आदि किसके दरबारी थे? थोड़ा सा समझ करके उत्तर दीजिए, किसके दरबारी कवि थे? समर सिंह, बप्पा रावल, जेतर सिंह, रतन सिंह। बिल्कुल राइट उत्तर समर सिंह की। अगला प्रश्न, हिंदुओं का आकाश लोचन किसे कहते हैं? हिंदुओं का आकाश लोचन हीरामन को, बप्पा रावल को, जेतर सिंह को या रतन सिंह को? हिंदुओं का आकाश लोचन टुहिया को कहते हैं, टुहिया। और वो टुहिया कौन था? पद्मिनी का तोता था जिसका नाम है हीरामन। ये लीजिए, खिलजी ने, खिलजी कौन? अलाउद्दीन खिलजी ने, एक के खिलजी ने चित्तौड़ को कितने माह तक घेरे रखा था? कितने माह तक चित्तौड़ पर घेरा बना के रखा था अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, एक के द्वारा, और उसके बाद में उस पर विजय प्राप्त कर ली थी। जनवरी से अगस्त तक आठ माह तक घेरा रखा था, आठ माह तक। ये लीजिए, मेवाड़ राज्य के ध्वज में किसका उल्लेख नहीं है? मेवाड़ राज्य के ध्वज में, ये मेवाड़ राज्य का ध्वज है, इसके ऊपरी भाग के अंदर यहाँ पर सूर्य बना हुआ है, ये सूर्य बना हुआ है, सूर्य बना हुआ है, चंद्रमा नहीं बना हुआ है। एक तरफ, एक तरफ, एक तरफ राजपूत योद्धा है तो दूसरी तरफ भील योद्धा दिखाए गए हैं। नीचे प्रमुख वाक्य भी लिखा गया है। यहाँ पर भील योद्धा है, प्रमुख वाक्य है, सूर्य है, लेकिन चंद्र नहीं है, तो उत्तर इसका दो नंबर होगा।
शक्ति कुमार के आठपुर लेख में गुहिल को कहाँ का निवासी बताया गया? आनंदपुर, नागदा, चित्तौड़, अजमेर। गुहिल, गुहिल के पिता शीलादित्य कहाँ के थे? उनको वल्लभी, वल्लभी, वल्लभी से संबंधित बताया इतिहासकारों ने, और इसमें आठपुर लेख में बताया गया आनंदपुर। भीलों पर कर लगाने के कारण किस गुहिल राजा की हत्या कर दी गई? भीलों पर टैक्स लगाने के कारण किस गोहिल राजा की हत्या कर दी गई? महेंद्र द्वितीय, बप्पा रावल, जैत्र सिंह, रतन सिंह। महेंद्र द्वितीय की कर दी गई थी। सत्तर नंबर, सास बहू का मंदिर किसने बनाया था? सास बहू जिसे कहते हैं सहस्त्र बहू, और ये मंदिर बना हुआ नागदा में, और नागदा किसकी राजधानी थी? उसी ने ही बनाया था। सहस्त्र बाहु का मंदिर है जिसे सास बहू का मंदिर भी कहते हैं, और नागदा राजधानी थी किसकी? बप्पा रावल। मेवाड़ी राजा जब रियासत छोड़कर बाहर जाते थे तब एक लिंग से अनुमति लेते थे, उसे कहते थे। ध्यान से पढ़िए, मेवाड़ी राजा जब रियासत छोड़कर अपने साम्राज्य राज्य से, अपनी रियासत से बाहर जाते थे तो एक लिंग जी से अनुमति लेते थे, उसे कहते थे हिचकी लेना। अरे सर, हिचकी तो याद कहते हैं, कैसा गड़बड़ हो रहा है। अनुमति लेना, हाँ अनुमति तो लेना था, लेकिन अनुमति को क्या कहा जाता था? आस्का लेना या पाती परवन। पाती परवन तो राजाओं को युद्ध लड़ने जाते समय आमंत्रित किया जाता था। राजाओं को युद्ध लड़ने जाते समय आमंत्रित करना पाती परवन है, अनुमति लेना आस्का लेना है। अगला प्रश्न ये लीजिए, कुंभलगढ़ प्रशस्ति में किसने अंगों, कलिंगों, सौराष्ट्रों, तेलंगों या किसे का विजेता बताया गया? कुंभलगढ़ प्रशस्ति के अंदर अंगों, कलिंगों, सौराष्ट्रों, तेलंगों का विजेता बताया गया। खुमाण प्रथम, खुमाण द्वितीय, खुमाण तृतीय और गुहिल, ये कठिन प्रश्न है आपके लिए, इसी में ही गलती हो सकती है। खुमाण तृतीय। राजा अल्लट का शासन समय कब था? कौन सी शताब्दी के समय राजा अल्लट ने मेवाड़ पर शासन किया था? जब उनकी राजधानी आहाड़ो थी। राजा अल्लट का शासन किस समय था? आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं शताब्दी। बिल्कुल राइट उत्तर दे रहे हो, दसवीं शताब्दी। अगला प्रश्न है, ये लीजिए, गोहिल राजा सामंत सिंह ने कहाँ राजधानी बनाई थी? गोहिल राजा सामंत सिंह ने राजधानी बनाई थी क्योंकि उस समय जालोर के राजा कीर्तिपाल, जालोर के राजा कीर्तिपाल जिसे कीतू भी कहते थे, कीतू का आक्रमण हुआ था। मोहनोत नैणसी ने कहा था कीतू एक महान राजा था, इसलिए राजधानी चेंज करनी पड़ी। वो राजधानी थी बड़ौदा। तराइन के दूसरे युद्ध में कौन से गोहिल राजा लड़ते हुए शहीद हो गए थे? तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया। ये तराइन का द्वितीय युद्ध पृथ्वीराज चौहान तृतीय मोहम्मद गोरी के बीच में लड़ा गया। ये भारतीय इतिहास का निर्णायक युद्ध हो रहा है और इस युद्ध में मेवाड़ के राजा, इस युद्ध में मेवाड़ के राजा रतन सिंह नहीं, जैत्र सिंह नहीं, बप्पा रावल होते तो हारते ही नहीं, राजा थे समर सिंह। भूताला का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया? भूताला का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया? इल्तुतमिश बाबर, इल्तुतमिश जैतर सिंह, इल्तुतमिश तेज सिंह, इल्तुतमिश समर सिंह। इसलिए आपको याद होना चाहिए, जेत्र, इत्र और चित्र, ये है इत्र, ये है जेत्र और राजधानी थी चित्र, राजधानी चित्र। अगला प्रश्न ये लीजिए, बालक और मदन किसके सेनापति थे? बालक और मदन किसके सेनापति थे? गोहिल, बप्पा रावल, जैतर सिंह, रतन सिंह। अच्छी तरह समझ कर उत्तर दे दीजिए। बालक और मदन जैतर सिंह के सेनापति थे। गुड। जैतर सिंह को रणरसिक किसने कहा था? रणरसिक। गोहिल से लेकर रतन सिंह तक लगभग सभी प्रश्न क्लियर हैं। ये जो मैंने आपको लाइव सेशन के अंदर प्रश्न दिए हैं, ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसकी पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी। Telegram से इसकी पीडीएफ ले लें, एक बार फिर आराम से अच्छी तरह से इसको पढ़ें और जहां आपको लगता है कि इसका आंसर मुझे नहीं मिल रहा है, तुरंत यूट्यूब पर जाएं, वीडियो में जाकर के जांच लें कि इसका सही उत्तर क्या होगा। डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा। करम सिंह, केल सिंह, पदम सिंह किसके शिल्पी थे? गोहिल, बप्पा रावल, जैतर सिंह, समर सिंह। नाम सब के के पर है, के करम सिंह, के कैल सिंह, के कल्याण और फिर लास्ट में पी। ये फॉर्मूला याद रखना, ये समर सिंह के थे।
आबू अचलेश्वर मठ जीर्णोद्धार किसने करवाया था? आबू में बना हुआ अचलेश्वर मठ जिसका जीर्णोद्धार किसके द्वारा करवाया गया? समर सिंह के द्वारा, बप्पा रावल के द्वारा, जैतर सिंह के द्वारा, रतन सिंह के द्वारा। किसके द्वारा जीर्णोद्धार करवाया गया? आगामी मैं आपको बता दूं, अगले पाठ्यक्रम का ध्यान रखना। शुरू करेंगे राणा राणा हमीर से लेकर के अगला पाठ्यक्रम रहेगा आपके राणा हमीर, राणा हमीर से राणा हमीर के बाद राणा खेता, राणा खेता के बाद राणा लाखा, राणा लाखा के बाद मोकल और मोकल के बाद कुंभा, क्योंकि एक कम राजा रखने पर प्रश्न नहीं बनते हैं। राणा हमीर से लेकर के और राणा राणा हमीर से राणा कुंभा तक रहेगा। वैसे मैं Telegram पर एक बार पुनः ये सारी डिटेल डाल दूंगा, आप उस पर जुड़े रहिए और वहाँ से सारी जानकारी प्राप्त करते रहिए। मठ का जीर्णोद्धार किसने करवाया था? मठ का जीर्णोद्धार करवाया था समर सिंह ने करवाया था, समर सिंह द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट अगला, ओहो देखिए ये है ऑनलाइन का ज़माना। सुरेश जी चौधरी जालोर से इन्होंने ये भेजा है और इस तरह से ये बता रहे हैं कि इस तरह से पलंग पर बैठ करके और मोबाइल के सामने चल रही हैं क्लासें और आराम से बैठ करके देख रहे हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि कई ऐसे गरीब बच्चे जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से हैं और वे कोचिंग नहीं कर सकते, उन बच्चों ने कभी ये उम्मीद नहीं की थी कि इस तरह से हम घर बैठ करके उनकी क्लास आसानी से अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। और अभी तो शुरुआत है, मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ आपको बहुत सारा फ़ायदा मिलेगा, घर बैठ कर के आप आसानी से तैयारी कर सकते हैं। अब आप बताइए आपका स्कोर क्या रहा? अब आप बता दीजिए कि आपके कितने सही हैं, जल्दी से अपना स्कोर बता दीजिए और आगामी टेस्ट के लिए तैयार रहिए। आगामी टेस्ट की तैयारी आप शुरू कर दीजिए और टेस्ट अब नियमित रूप से हमेशा होने वाले हैं, डेली टेस्ट शुरू होने वाले हैं, इसलिए तैयार रहिए। एक और खुशखबरी आपको मैं बता देता हूँ, सुबह प्रातः सात से आठ बजे समसामयिक क्लास भी शुरू होने वाली है। करंट जीके की क्लास नियमित रूप से रहेगी और भी कुछ क्लासें शुरू होने वाली हैं, इसलिए आप सभी लोग चैनल से जुड़े रहें, इसे लाइक करें वीडियो को, और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य करें, क्योंकि दिन में जो वीडियो अपलोड होते हैं वो उसकी जानकारी आपको नहीं मिलती है, इसलिए नहीं मिलती है क्योंकि आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आता है। बहुत अच्छी बात है, अच्छी मेहनत कर रहे हो, एक बार पुनः देखें, आप सभी ने इसमें भाग लिया, धन्यवाद।